गुद मोरिंग स्टुडेंट्स वालकम बेग टू आवार ओनलाइन क्लास प्रिवेस क्लास पर हम पड़े थे चाप्टर टू पार्ट्स अब कम्पूर्टर के पेज नंबर 16 & 17 और exercise A, B भी कर लिया थे तो आज हम पड़ेंगे exercise C का page number 19 write the missing letters write the missing letters जो C number दिखाई दे रहा है write the missing letters तो इन मेंसे जो दिया गया है one number two three four है कि नहीं एक letter missing है कौन सा letter missing है आप उसे लिखना है ठीक है then k-yb-a-r- क्या होगा अगर आप जानते हैं तो आप लिख सकते हैं अगर नहीं जानते हैं तो वीडियो दिखने के बाद लिख ले ना ठीक है यह है keyword k-e-y-b-o-a-r-d keyword क्या होगा यह keyword then two number m-u-s-d-s क्या होगा m-o-u-s-e mouse m-o-u-s-e mouse ठीक है then three number क्या होगा s-a-n-r है क्या लिखना है scanner s-c-a-n-n-e-r scanner s-c-a-n-n-e-r scanner ठीक है then four number printer p-r-i-n-t-e-r p-r-i-n-t-e-r यहा पर जो letter नहीं है आपको लिखना है ठीक है p-r-i-n-t-e-r printer then exercise d answer the following question मैं से question दिया गया है one number two three four यह question को answer को पढ़के answer लिखना है then what is a keyword keyboard is an input device जो line में दिया गया है keyboard is an input device it is a typing machine it is used to type letters numbers and characters फिर से बोल रहा हूँ what is a keyboard keyboard is an input device it is a typing machine it is used to type letters numbers and characters okay friends then होगया what is a keyboard and then what is mouse what is mouse mouse is an a sorry a computer mouse is an input device it is a pointing device it is used to select object on the monitor screen it is used to select object on the monitor screen okay then number three write about cpu cpu के बारे में लिखना है write about cpu cpu then cpu is the brain of the computer क्या लिखना है आपको cpu is the brain of the computer cpu stands for central processing unit cpu stands for central processing unit cpu controls other part of computers एबिखना है त्रीकему क्योंसा है cpu से लिखना है निखना है cpu लिखना है word cpu avoiding code cpu is the brain of the computer cpu is the brain of the computer cpu stands for central processing unit cpu लिखना लिखना है अथा अब्षा पॉन कुण कुण सा है फाइब पार्ट्स आप कॉंप्पूटर्स आर मॉनिटर सीपी यू माउस कीवर्ड और जॉयस्टिक ने तो आप स्पीकर भी लेख सकते हैं प्रिंटर भी लेख सकते हैं देन स्कैनर ठीक होगा इन में से कोई पांचो भी लेके लेना कुण कुण सा बोल रह हाई पार्ट्स लिखना ठीक है देन टॉर्न पेज 20 एक्रसाइज ए राइट टी फॉर ट्रू और एफ और फॉर फॉल्स जो दिख रहे हैं नंबर वान है ए मॉनिटर लुक्स लाइक है टीवी यहां पर बोक्स दिया गया है अगर यह मॉनिटर लुक्स लाइक है टीवी इ फॉल्स ए मॉनिटर लुक्स लाइक टीवी टू लिखना है आपको टी क्या लिखना है टी थेन लॉमबर टू ए सी पू इस यूज तू प्रेंट पिक्स्चर अंड डाटा एस प्यू इस टूर फॉल्स एट इज फॉल्स दन लिखना है एफ क्या लिखना है एफ यह दॉन मॉँस इस टू छू सिलेट ओब्जेक्ट अंडर स्क्रिन टूर फॉल्स एज टूर्फ फॉल्स तो इकटर टूर लिखना इस टूर्फ टूर है टूरे क्या स्पॉर नुर्फ टूरल्स एज जाए रिए movie cartoon देख सकते हैं क्या नहीं then false we can see movie and cartoon on a speaker true or false लिगना है आपको false F क्या लिखना है F number five a keyword is the brand of computer हमने पढ़े थे a cpu is the brand of computer हागे नहीं तो a keyword is the brand of computer is it true or false is it false it is false a keyword is the brand of computer false F लिखना है क्या लिखना है F ठीक है exercise F याई है ठीक दो क्रेक्ट अंसर वान नमबर है इसमें दिया गया है प्लांक है देन अप्शन है A B C नमें से कहीं भी चार्ट के यहाँ पर लिखना है ठीक है देखें वान नमबर डैस इस दा ब्रैन आप पे कम्पुटर अभी बोल रहा था में डेस दा ब्रैन पे कम्पुटर अप्शन एक कीवर्ड कीवर्ड इस दा ब्रैन पे कम्पुटर या माउस इस दा ब्रैन पे कम्पुटर या सिप्यू इस दा ब्रैन पे कम्पुटर कौन सा या इब बोक्स पर क्या करने आपको टिक द कोन दिखाता है और हम कहां आँ कर सकते है अके दन 3 नमबर 3 है दस in used to take a print out on a paper तो computer के जरी हम जो print copy पाते हैं किसके जरी CPU में पासकते हैं क्या printer से पाते हैं क्या या monitor से तो हम printer is used to print on paper पढ़े थे जन अप्शन B टिक करना आपको printer in used to take a print out on paper तो यहापर लिखना है printer तो आपे प्रिंटर को टिक देना है ठीक है तो अप्षन नॉसरी नॉमबर फोर देस हल्पस आज तू लिसन टू मुजिक विच इज प्लेड अन कम्पूटर तो हमें मुजिक सुनने में कौन हल्प करता है अप्षन ए माउस ओप्षन बी गीबड ओप्षन सी आप एपषन सी तो आपको झाल नॉमबर है नॉमबर क्या लिखना है आप एप तो क्या करना है बच्चोब चाप्टर 2 आपका फिनिस हो गया है बाड़स आप कम्पूटर तो सबी एक्सरसाइज को आपनी नोट में लिखना है, भूक में लिखना है, टीके, नोट में लिखोगे, ओके students, thank you, next class पढ़ेंगे chapter 3